आखिर क्यों बंद हुआ Ben 10? अब गाइस हमें Ben 10 देखने को मिल रहा है बहुत पहले से। सबसे पहले हमें Ben 10 क्लासिक दिखाया गया था, जहां पर बेन को मिलता है ऑमनिट्रिक्स, जहां पर वह सिर्फ 10 एलियन पर ही ट्रांसफॉर्म हो सकता है। उसके बाद हमें देखने को मिला Ben 10 एलियन फोर्स, जहां पर बेन का जो ऑमनिट्रिक्स है वो विकसित हो जाता है। उसके बाद हमें देखने को मिलते हैं नए नए एलियन, जैसे कि सुवम फायर टाइप के कुछ एलियन देखने को मिलता है। उसके बाद हमें अल्टीमेट्रिक्स देखने को मिला, Ben 10 अल्टीमेट फॉर्म में आ जाता था। उसके बाद गाइस हमें देखने को मिला Ben 10 ओमनिवर्स, जहां पर गाइस ओमनिवर्स से ही उनकी जो रेटिंग्स है वो धीरे धीरे डाउन जाने लगी थी और अब हमें देखने को मिल रहा है Ben 10 reboot. तो गाइस मैं आपको बता दूं कि guys Ben 10 classic, Ben 10 alien force और Ben 10 अल्टीमेट एलियन, ये तीनों बहुत ज़्यादा चला था, बहुत ज़्यादा इन्होंने पैसे भी अर्न किए थे। पर Ben 10 ओमनिवर्स जब से आया तब से Ben 10 देखना सब लोगों ने छोड़ दिया, क्योंकि गाइस Ben 10 का ओमनिवर्स जो है उसमें जो दिखाया गया वो एक कार्टून टाइप का थोड़ा सा लगता है। क्योंकि गाइस आप लोग अगर ध्यान से देखोगे तो गाइस ओमनिवर्स के जो एलियंस है, जैसे कि फोर आर्म्स, उनके जो पैर है कितने पतले कर दिए गए हैं। यानी कि गाइस जो Ben 10 का ओमनिवर्स है उसमें जो एडिट करा गया है वो एकदम बच्चों के स्टाइल में करा गया है, जिसके कारण बड़े भी इसे नहीं देखते हैं। नहीं तो Ben 10 एलियन फोर्स का आप लोग एडिटिंग देखो, अच्छे अच्छे वेपन्स हमें देखने को मिलते थे उसमें, अच्छे अच्छे विलन देखने को मिलते थे। वहीं हमें Ben 10 ओमनिवर्स में एक ही विलन बार बार अटैक करते हुए दिखता था। Ben 10 ओमनिवर्स से ही Ben 10 का जो सीरीज है उसको धीरे धीरे डाउन हुआ जाने लगा। उसके बाद हमें देखने को मिला कि जो राइटर्स होते हैं उन्होंने रिबूट टाइप का कुछ लाया, Ben 10 reboot, और वो तो और भी ज़्यादा फालतू था क्योंकि वो एक पूरा तरीका से बच्चों का शो था, जिसके कारण उसकी जो रेटिंग्स है वो दिन पर दिन बहुत ज़्यादा डाउन जाने लगी थी। तो गाइस आखिर जब Ben 10 चल रहा था तब राइटर्स ने ऐसा क्या किया जिसके कारण ये शो धीरे धीरे बंद होने लगा। आप गाइस मैं आपको बता दूं कि गाइस राइटर्स का सबसे बड़ा गलती था कि उनको ओमनिवर्स लाना ही नहीं था। जब हमें Ben 10 अल्टीमेट एलियन का लास्ट एपिसोड देखने को मिला था, जहां पर एजमत ने ले लिया था अल्टीमेट्रिक्स बेन से और बेन को एक न्यू ऑमनिट्रिक्स दे दिया था, उसके बाद से हमें कुछ नया फील देने के लिए एक नया विलन को इंट्रोड्यूस करता। विलकेट्स की मैं यहाँ पर बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर कोई और एक डेंजर विलन हो सकता था जो कि बेन के ऑमनिट्रिक्स के पीछे पड़ा है। उसके बाद हमें कुछ देखने को मिल सकता था, नए नए एलियन को ऐड करा जा सकता था, तब गाइस हमें ज़्यादा अच्छा लगता। हमें गाइस Ben 10 एलियन फोर्स और अल्टीमेट एलियन में ग्वेन एंड केविन कितने ज़्यादा अच्छे शेप में देखने को मिलते थे, पर Ben 10 ओमनिवर्स में हमें देखने को मिला कि ग्वेन को चश्मा लग चुका है, वहीं जो केविन इलेवन है उनके गाल में एक्स लिखा हुआ है। क्या कुछ था गाइस, बहुत ख़राब वहाँ पर एडिट करा गया था, बहुत ख़राब वहाँ पर थीम था, इसलिए गाइस Ben 10 फ्लॉप होने लगा धीरे धीरे। सीधा सीधा गाइस मैं आपको सिर्फ इतना बोलना चाहता हूँ कि जो Ben 10 क्लासिक था वो भी ठीक था, क्योंकि वो हमारा स्टार्टिंग था। Ben 10 एलियन फोर्स भी बहुत अच्छा था, Ben 10 अल्टीमेट एलियन भी बहुत अच्छा था, पर Ben 10 ओमनीवर्स जब से आया तब से व्यूवर्स का जो इंटरेस्ट है Ben 10 देखने का वो जा चुका है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने Ben 10 reboot लाया, ये तो और भी ज़्यादा बकवास है। अगर इसको सुधारना है तो राइटर्स को कुछ ऐसा करना होगा कि अल्टीमेट एलियन में जब हमें दिखाया गया था कि बेन के हाथ नया ऑमनीट्रिक्स आ चुका है, उसके बाद से ही कुछ हमें न्यू स्टोरी दिखाना होगा। उसी के बाद से ये जो Ben 10 ओमनीवर्स और रिबूट है उसको अगर बाजू में रखा जाए तब हमें कुछ देखने को मिल सकता है, तब हमें देखने को मिल सकता है कि फैंस का इंटरेस्ट इसमें आ जाएगा और फिर से चलने लगेगा हमारा हम सभी का फेवरेट Ben 10। तो ये अगर होता है तो कितना ज़्यादा अच्छा होगा और हम जैसे व्यूवर्स का भी कितना ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि Ben 10 को देखने का जो नज़रिया है वो फिर से बदल जा सकता है। तो यहाँ पर राइटर्स को कुछ करना होगा, फ्यूचर में हमें देखना होगा कि Ben 10 के और कितने सीरीज आते हैं और कितने ज़्यादा हिट हो पाते हैं।